हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल शुरू करने जा रहे हैं। मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल लिख देता हूं यहाँ पर, मेंडलीफ लीव्स पीरियोडिक टेबल, ठीक है जी। मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल, मेंडलीफ की आवर्त सारणी, ये लिखने जा रहे हैं हम, ठीक है। ये शुरू करेंगे बच्चों हम, ठीक। मेंडलीफ की आवर्त सारणी, ठीक है। अब बच्चों ये बहुत ही सिंपल सा है और इसमें क्या करना बच्चों, देखो मेंडलीफ ने क्या किया, मेंडलीफ ने 56, ओ, सॉरी, 63 एलिमेंट्स की खोज कर डाली। कितने की? 63 एलिमेंट्स की खोज कर डाली। और इसने पहले ही बोल दिया कि भाई मैं बना तो रहा हूं ये टेबल, लेकिन इसमें कुछ कमियां होंगी जो आगे भविष्य में आने वाले जितने वैज्ञानिक होंगे वो इसको सही करेंगे। और वही हुआ। और आज हमारे पास 100 कितने भाई 19 एलिमेंट हैं। कितने एलिमेंट हैं? 119 एलिमेंट हैं, ठीक है। और देख लो उन्होंने जो बोला वो सही बात हुई। बस उनकी एक अच्छी बात थी क्या, कि उन्होंने जो पीछे जो गलतियां की थी बाकी के वैज्ञानिकों ने, उन गलतियों को थोड़ा सा सुधारा। थोड़ा सा क्या सुधारा? पहली बात, इंक्रीजिंग एटॉमिक मास में इनको किया। ये भी इधर से भी देख लो और इधर से भी देख लो। देखो मैं सबका ना मास भी लिख देता हूं, मैं सबका मास भी लिख देता हूं दोनों तरफ से, ठीक है। जैसे मान लो मैं मास लिख देता हूं इधर से, लिथियम से लिख देता हूं, इसका होता है 7, इसका होता है 9, इसका होता है 11, इसका 12, इसका 14, इसका 16, इसका 19, ठीक है। और इसका होता है 23, इसका होता है 39, कॉपर का होता है 64, ठीक है, रूबिनियम का होता है 85, अ, इसका होता है 108, ठीक है, सीजियम का होता है 133 और इसका होता है 197, ठीक है। ये मास होता है इनका, ठीक है। अब बच्चों बात आती है कि इस तरीके से मास है। अब देख लो आप पीरियड्स के हिसाब से देखो, यानी टॉप टू बॉटम देखो तो क्या हो रहा है, देख रहे हो 7, 23, 34, 39, 64, ठीक है, 85, 108, 133, 197, 7, 9, 11, 12, 14, 16, 19, इस तरीके से। चाहे लेफ्ट टू राइट जाओ चाहे टॉप टू बॉटम आओ, भाई इंक्रीजिंग एटॉमिक मास। बस इन्होंने एक नई चीज जोड़ दी, क्या? ग्रुपिंग कर दी। देख रहे हो सबको ग्रुप के हिसाब से बांट दिया। किस ग्रुप के हिसाब से? सिमिलर प्रॉपर्टीज के हिसाब से बांट दिया, सिमिलर प्रॉपर्टीज के हिसाब से बांट दिया, ठीक है, समान समान गुण धर्म के हिसाब से बांट दिया, समान गुणधर्म, ठीक है जी, समान गुणधर्म के हिसाब से इन्होंने इसको क्या कर दिया, बांट दिया, ठीक है। और इन्होंने इस टेबल को कैसे बनाया ये भी बता देता हूं। इन्होंने क्या किया, 63 एलिमेंट जो इन्होंने खोजे थे उन सारे एलिमेंट को एक क्या किया बच्चों, पोस्ट कार्ड पर, ठीक है, यानी कि एक छोटा सा कार्ड लिया उन्होंने और कार्ड पे उसका नंबर, उसका एटॉमिक मास, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी दोनों लिख दी और लिख कर एक एक करके अरेंज करते गए, कौन मेटल है कौन नॉन मेटल है, इस तरीके से अरेंज करते गए। और अरेंज कर करके कर करके उन्होंने देखा कि जहां पे भाई जगह खाली छोड़ सकते हैं छोड़ दी, ठीक है, इस तरीके से उन्होंने ये टेबल भाई तैयार कर ली। और जब उन्होंने चेकआउट किया तो भाई उन्होंने ये देखा कि ये टेबल इस तरीके से ग्रुपिंग होकर इंक्रीजिंग और increasing order of atomic mass और सिमिलर प्रॉपर्टी के हिसाब से ये टेबल तैयार हुई, जिसका नाम पड़ा गया मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल। अब बात आती है कि उन लोगों ने किस चीज का खोज की। एक मिनट बच्चों, एक कॉल आ रहा है। देखिए बच्चों अब क्या है, तो मैं बताने जा रहा था कि इस तरीके से सिमिलर प्रॉपर्टीज के हिसाब से इन्होंने क्या किया भाई, ये टेबल तैयार कर दी। अब बात आती है कि आखिरकार, आखिरकार जो हमने ये सारी चीजें बनाई, ये सारी चीजें बनाई किसने, मेंडलीफ ने, उसमें क्या-क्या मेरिट्स हुए, क्या-क्या अच्छाइयां आई। तो पहली अच्छाई, पहली अच्छाई ये थी कि सभी को, सभी को अपनी पोजीशन ठीक जगह पर ऑलमोस्ट मिल गई थी। सभी एलिमेंट्स को ऑलमोस्ट अपनी पोजीशन क्या है भाई पता चल गई थी कि भाई मैं अपनी पोजीशन पे बिल्कुल सही बैठा हूं, ठीक है। दूसरी अच्छी बात क्या थी, दूसरी अच्छी बात यह थी कि वो भविष्य में खोजे जाने वाले एलिमेंट्स के बारे में उसने पहले ही बता दिया था। जैसे स्कैंडियम, गैलियम, ये सब जो है, जर्मेनियम वगैरह, ये एलिमेंट उस टाइम पे खोजे नहीं गए थे, लेकिन इनको आभास हो गया था। किनको, मेंडलीव जी को आभास हो गया था कि हाँ भाई ऐसा कोई ना कोई एलिमेंट जरूर आएगा जो यहाँ पर होगा और यहाँ पे प्लेस होगा, ठीक है। भाई देखो हम जब किसी भी चीज की, भाई आप मान लो मैथ के क्वेश्चन करते हो तो जब ऊपर के जब क्वेश्चन आंसर से तीन चार लाइन ऊपर होते हो तभी आपको पता चल जाता है कि भाई मेरा आंसर आ जाएगा और इतना आएगा, ठीक है। तो बस वही चीज था, तो उनको भी फील हो गया था कि ऐसा कोई ना कोई एलिमेंट जरूर खोजा जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए उन्होंने जगह भी छोड़ी और साथ ही साथ ये उन्होंने प्रिडिक्ट कर दिया, पहले ही बता दिया कि ऐसा कुछ ना कुछ होगा, ठीक है। तो दो हो गई। और तीसरी बात, नोबल गैस के बारे में भी उन्होंने बता दिया कि भाई क्या कि ऐसी चीज जो कुछ कर नहीं रही है, कोई रिएक्शन नहीं कर रही, कोई काम नहीं कर रही, लेकिन वो फिर भी है, ठीक है, वो फिर भी है। और आज देख लो जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में एटीन्थ ग्रुप है वो नोबल गैस का ग्रुप है, ठीक है। तो उन्होंने इसके बारे में भी बता दिया था। तो तीन अच्छाइयां थी। पहली कि कई सारे ऑलमोस्ट सारे एलिमेंट को अपनी सही प्लेस मिल गई। दूसरी, ठीक है, दूसरी क्या भाई कि उन्होंने गैलियम सीजियम जैसे, गैलियम स्कैंडियम जैसे एलिमेंट्स की पहले ही बता दिया, ठीक है, क्या प्रिडिक्ट कर दिया कि ऐसा है। और नोबल गैस के बारे में भी पहले ही बता दिया कि ऐसा कोई ना कोई जरूर आएगा जो भाई नोबल गैस के बारे में, जो एक अक्रिय गैस होगा, इनर्ट गैस होगा, यानी करेगा कुछ नहीं लेकिन फिर भी एटमॉस्फेयर में एग्जिस्ट करेगा, तो उसके लिए बता दिया इन्होंने, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट आता है कि इसकी फिर कमी क्या रही, फेल क्यों हुआ भाई, किसी कारण तो फेल होगा। तो फेल होने के भी तीन कारण थे। पहला, हाइड्रोजन को सही प्लेस नहीं दे पाए, भले ही एक नंबर था लेकिन देखो मेटल वाले ग्रुप में आ गया, जबकि है कौन ये, नॉन मेटल, ठीक है, तो इसलिए ये फेल हो गया, पहली कमी। कमी नंबर दूसरी, कमी नंबर दूसरी क्या थी मैं आपको बताता हूं। देखो अभी अभी मैंने बताया कि चाहे लेफ्ट टू राइट जाओ चाहे down to top to bottom जाओ, ये इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के हिसाब से लगे हुए थे। तो देखो भाई Fe का मास है 55.85, कोबाल्ट का है 58.93, ठीक है, और निकल का है 58.71। अब बताओ, देखो ये 55.85 है, ये 58.93 है और ये 58.71 है, तो ये तो भाई ये तो क्या हो गया, मतलब इंक्रीजिंग करना चाहिए था ना, यहां से यहां तो इंक्रीज हुआ लेकिन यहां से यहां इंक्रीज नहीं हुआ, तो इसका मतलब ऑर्डर क्या हो गया, गलत। मतलब इंक्रीजिंग एटॉमिक मास का जो प्लेस था वो क्या हो गया, गलत हो गया, इस वजह से ये दूसरा कारण था फेल होने का, ठीक है। तीसरा कारण, तीसरा कारण क्या था भाई कि इन्होंने ना कहीं पे भी आइसोटॉप्स के लिए जगह नहीं छोड़ी थी, आइसोटॉप्स के लिए जगह नहीं छोड़ी थी, समस्थानिक के लिए जगह, स्थानिक के लिए जगह नहीं छोड़ी थी, ठीक है बच्चों। तो इस वजह से ये टेबल हो गई फेल। समझ में आई? चलो फटाफट ये अपना स्क्रीनशॉट ले लो और इसको नोट कर लेना। बाकी जो मैंने मेरिट लिखवाया तो वो फटाफट लिखना शुरू करो, ठीक है। फिर मैं आपको मॉडर्न पीरियोडिक टेबल कराता हूं, जल्दी करो। ये लिखो मेरिट्स, अच्छाइयां। पहला लिखो मेरिट्स लिखो, पहली मेरिट है, पहली अच्छाई है, most of the elements occur correct place in the table. Most of the elements Most of the elements occupy, ऐसे लिखना, most of the elements occupied correct position in the table. अधिकतर तत्व, अधिकतर तत्व टेबल में, सारणी में उचित स्थान पाए, उचित स्थान पाए, उचित स्थान पाए। दूसरा, he predicted, he predicted some elements which would discovered in the future, which would discovered in the future, which would discovered in the future. Hindi वाले लिखेंगे, उसने कुछ तत्वों की भविष्यवाणी पहले ही कर दी, कुछ तत्वों की भविष्यवाणी पहले ही कर दी, भविष्यवाणी पहले ही कर दी। ठीक है, नेक्स्ट, भविष्यवाणी पहले ही कर दी। नेक्स्ट लिखेंगे, नेक्स्ट। अच्छा हाँ, जैसे, अच्छा हाँ ये भी लिख लो एग्जांपल, जैसे गैलियम, ठीक है, गैलियम, स्कैंडियम एक्सेट्रा। ठीक है, और थर्ड अच्छा ही लिखो इसकी, थर्ड अच्छा ही लिखो, he gives the slots for noble gas, he gives the slots for noble gas, he gives the slot for noble gas in the table, slots for noble gas in the table. Hindi वाले, उसने अक्रिय गैसों के लिए खांचे छोड़े, उसने अक्रिय गैसों के लिए टेबल में खांचे छोड़े, उसने अक्रिय गैसों के लिए टेबल में खांचे छोड़े। ठीक है, अब लिखो कमियाँ, कमियाँ लिखो, लिमिटेशंस, सीमाएँ, लिमिटेशन, सीमाएँ। पहली लिमिटेशन, पहली गलती क्या भाई, hydrogen, hydrogen did not occupy correct position in the table, hydrogen did not occupy correct position in the table. ठीक है, हाइड्रोजन ने टेबल में उचित स्थान नहीं पाया, हाइड्रोजन ने टेबल में उचित स्थान नहीं पाया। ठीक, दूसरा, दूसरा, Incorrect, incorrect sequence of increasing atomic mass, incorrect sequence of increasing atomic mass, incorrect sequence of increasing atomic mass, बढ़ते द्रव्यमान क्रम का, अ, का गलत क्रम, बढ़ते द्रव्यमान का गलत क्रम, का गलत क्रम, ठीक है। और थर्ड क्या लिखेंगे, थर्ड क्या लेंगे, हाँ, he did not give space for isotopes, he did not give space for isotopes, he did not give space for isotopes, उसने समस्थानिक के लिए स्थान नहीं छोड़ा, उसने समस्थानिक के लिए स्थान नहीं छोड़ा, ठीक है जी। चलो, तो इसी के साथ ये खत्म होता है और अब शुरू होता है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, ठीक है जी। और आज ही ये चैप्टर हो जाएगा आपका खत्म। नेक्स्ट क्लास में इसके असाइनमेंट को डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास में इसके असाइनमेंट को डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो देखो, ध्यान से देखना, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल ये पढ़ा रहा हूं, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, ये ले लो सात, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और ये अट्ठारह, ठीक है भाई। तो इस तरीके से बच्चों मॉडर्न पीरियोडिक टेबल बनी। और भी है वैसे तो बच्चों, देखो इसको ब्लॉक्स में बांटा गया है, ठीक है, F block, D block, E, S block, P block, इस तरीके बांटा गया, लेकिन आपको अभी इतना डिटेल में नहीं सीखना है, ठीक है। जब इलेवेंथ क्लास में साइंस लोगे तब आप करोगे, ठीक है। अभी फिलहाल देखो भाई, वन से एटीन की तरफ जब जाएंगे हम तो ये होगा लेफ्ट टू राइट, जिसे बोला जाता है ग्रुप, समूह। अगर आपसे कोई पूछे कि भाई मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में कितने ग्रुप हैं, तो आप बोलोगे एटीन ग्रुप हैं। ये होते हैं बच्चों पीरियड, आवर्त। ये होते हैं सात आवर्त। कितने आवर्त होते हैं? सात आवर्त, यानी कि top to bottom, top to bottom. Left to right group को डिनोट करता है जो कि 18 होते हैं। टॉप टू बॉटम यानी ऊपर से नीचे पीरियड्स को, आवर्त को दिखाते हैं जो कि भाई सात होते हैं, सात पीरियड होते हैं, 18 ग्रुप होते हैं। ठीक है, अब इसको दो तरीके से ही देखा जाता है, एक लेफ्ट टू राइट देखा जाता है, एक टॉप टू बॉटम देखा जाता है। तो क्या-क्या देखा जाता है इसमें, आइए पता करते हैं, एक एक करके सारी कहानी लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको पढ़ाने जाऊंगा लेफ्ट टू राइट। ठीक है, लेफ्ट टू राइट पहला बच्चों, अब पहले, हाँ नहीं, लेफ्ट टू राइट से भी पहले आपको मैं बता दूं, इस टेबल को तीन हिस्सों में बांटा गया है। कौन कौन से? एक बांटा गया है मेटल में, एक बांटा गया है मेटलॉइड्स में, और एक बांटा गया है नॉन मेटल में। अगर हिंदी में बात करूं तो मेटल को कहेंगे धातु, मेटलॉइड को कहेंगे उपधातु, और नॉन मेटल को कहेंगे आधातु। ठीक है, धातु, उपधातु, आधातु, ये तीन तरह की बातें होती है इसमें। ठीक है, अब भाई मेटल कौन है? जो इलेक्ट्रॉन देते हैं। मेटलॉइड्स कौन, वो नॉन मेटल कौन है? जो इलेक्ट्रॉन को लेते हैं। अब मेटलॉइड्स कौन है? तो मेटलॉइड्स वो है जो मेटल और नॉन मेटल दोनों के बीच में आते हैं। फंक्शन कैसे करते हैं आगे बड़ी क्लासों में सीखेंगे आप। ठीक है, फिलहाल मैं आपके लिए लिख देता हूं कि मेटलॉइड है कौन कौन। एक है पांच नंबर पे बोरोन, चौदह नंबर पे सिलिकॉन, ठीक है, बत्तीस नंबर पे जर्मेनियम, ठीक है, तैंतीस नंबर पे आर्सेनिक, इक्यावन नंबर पे टिन, एसबी, टिन कहते हैं, एंटीमनी, सॉरी एंटीमनी, और बावन नंबर पे टेल्यूरियम टीई, और नीचे चौरासी नंबर पे पीओ पोलोनियम, ठीक है, पीओ पोलोनियम। तो भाई आपको ये तीन, तीन, छह और एक सात, सात आपको मेटलॉइड्स दिखाई दे रहे हैं जो आपकी बुक में पिंक कलर में बने हुए हैं। आपकी बुक में किसमें बने हुए हैं? पिंक कलर में। आपको मैं बता दूं, मेटल ग्रीन कलर में है, ये पिंक कलर में है और ये येलो कलर में है। तो आप लोग देख लीजिएगा। आपको सिर्फ बच्चों कोई भी तीन मेटलॉइड्स का नाम लिखने के लिए आता है तो आपको लिखना है बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, और लेकिन मैं ये कहूंगा तीन नहीं, आप चार याद करके चलो। अगर चार पूछ लोगे तो क्या बिगाड़ लोगे भाई, वो तो कुछ भी पूछ सकते हैं। तो आप चार चार याद करके चलो, बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, चार याद करने, बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक। वैसे नीचे तो एंटीमनी, टेलुरियम और पोलोनियम भी है, लेकिन आपको चार याद करने हैं, बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, ये चार मेटलॉइड्स आपको याद करने हैं। ठीक है, चाहो तो इसे लिख भी लो। क्या है? Boron, silicon, germanium, arsenic. Hindi वाले ये ना बोले हिंदी में बताओ, नाम नाम ही रहता है। ठीक है जी, चलिए अब शुरू करेंगे हम कि लेफ्ट टू राइट जाने पर क्या-क्या चेंजेस आते हैं। तो बच्चों लेफ्ट टू राइट जाने पे क्या होता है मैं आपको बता दूं, साइज छोटा होता है, एटम का साइज क्या होता है, छोटा होता है, यानी पहला साइज या रेडियस, आप कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है भाई, क्योंकि साइज छोटा होगा तो रेडियस भी क्या होगा, छोटा हो जाएगा, सही बात है। तो साइज बोल लो या radius of atom decreases, atoms decreases, ठीक है, परमाणु का आकार या ब्रैकेट में त्रिज्या घटेगा, ठीक है, लेफ्ट टू राइट जाने पे भाई परमाणु का आकार घटेगा। दूसरा भाई देखो, लेफ्ट टू राइट जब आप जाओगे तो किधर से किधर जाओगे, मेटल से किस तरफ जाओगे, नॉन मेटल की तरफ, तो इसका मतलब मेटलिक कैरेक्टर क्या होगा, डिक्रीज होगा, तो लिखेंगे मेटलिक कैरेक्टर डिक्रीजेस, ठीक है, धात्विक गुण, धात्विक गुण घटेगा, ठीक है जी, धात्विक गुण घटेगा। अब देखो third, third property, third property, हाँ जी, लेफ्ट टू राइट जाने पर, लेफ्ट टू राइट जाने पर भाई मेटल से नॉन मेटल की तरफ आ रहे हो, तो मेटल का नेचर होता है बेसिक और नॉन मेटल का नेचर होता है एसिडिक, अम्लीय। तो सीधी सी बात है, जब लेफ्ट टू राइट आओगे तो कौन सा नेचर बढ़ेगा, acidic nature, acidic nature increases, acidic nature increases, अम्लीय प्रकृति बढ़ेगी, अम्लीय प्रकृति बढ़ेगी, ठीक है जी। पॉइंट नंबर फोर, अब क्या है भाई, अब देखो मेटल ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, नॉन मेटल कम रिएक्टिव होते हैं, तो जब मेटल से नॉन मेटल की तरफ जाओगे तो रिएक्टिविटी भी क्या होगी, घटेगी। तो क्या लिखेंगे, रिएक्टिविटी डिक्रीजेस, अभिक्रियाशीलता घटेगी, अभिक्रियाशीलता घटेगी, ठीक है। और लास्ट पांचवा, लास्ट पांचवा पॉइंट कि जब तुम लेफ्ट टू राइट जाओगे भाई तो लेफ्ट में कौन है, मेटल, जो कि इलेक्ट्रॉन देता है, तो देता है तो पॉजिटिव चार्ज, और जब नॉन मेटल की तरफ, मेटल से नॉन मेटल आओगे तो इलेक्ट्रो क्या हो जाएगा, नेगेटिव। क्यों? क्योंकि भाई नॉन मेटल तो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन लेता है, तो इलेक्ट्रॉन लेने का मतलब क्या हो गया, electronegativity increases, electronegativity increases, ठीक है, विद्युत ऋणात्मकता बढ़ेगी, ठीक है जी, विद्युत ऋणात्मकता क्या होएगी, बढ़ेगी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी बच्चों, बढ़ेगी, क्योंकि बच्चों मेटल तो इलेक्ट्रॉन देता है तो पॉजिटिव हुआ, और जब लेफ्ट साइड जाएँगे तो कौन आएगा, नॉन मेटल, और नॉन मेटल हमेशा इलेक्ट्रॉन लेता है, लेने की वजह से इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या हो गई, इंक्रीज। कोई दिक्कत? ठीक, अब, अब आता है कि अगर टॉप टू बॉटम जाएँगे तो क्या होगा, अब आता है टॉप टू बॉटम जाएँगे तो क्या होगा, ठीक है। तो चलो देखो कहानी देखो, हाँ भाई टॉप टू बॉटम में सब कुछ इसका उल्टा होने वाला है भाई। इसमें साइज क्या हो रहा था, डिक्रीज। मैं इसका रीजन बताऊँगा भाई, अभी टेंशन मत लो, रीजन बताऊँगा कि क्यों साइज डिक्रीज हुआ। फिलहाल अभी यहाँ देखो टॉप टू बॉटम में जाने में क्या होगा भाई, यहाँ पे लेफ्ट टू राइट जाने में साइज डिक्रीज हो रहा था, यहाँ पे साइज क्या होगा, साइज एंड रेडियस क्या होगा भाई, radius of atoms, of atoms increases, ठीक है। अ, परमाणु, परमाणु, परमाणु का आकार या त्रिज्या बढ़ेगा, बढ़ेगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या, मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीजेस। तो भाई लेफ्ट टू राइट जाने पे तो यार मेटल से नॉन मेटल में आ रहे थे ना, तो डिक्रीज होएगा, लेकिन जब टॉप टू बॉटम आए होगे तो देखो ना यार, टॉप टू बॉटम आएगा तो ये लिथियम, ये लिथियम, ये सोडियम और ज्यादा मेटल हो गया, ये मैग्नीस, ये, ये पोटेशियम और ज्यादा मेटल हो गया, ये रूबीनियम और ज्यादा मेटल हो गया, सीजियम और ज्यादा मेटल हो गया, एफआर का पता नहीं नाम क्या है, ठीक है, ये और ज्यादा मेटल हो गया। तो यानी टॉप टू बॉटम में क्या हो गया, metallic character increases, metallic character <coughs> sorry character increases, ठीक है। धात्विक गुण बढ़ेगा, धात्विक, धात्विक गुण बढ़ेगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट क्या है, एसिडिक नेचर। भाई लेफ्ट टू राइट, क्योंकि लेफ्ट टू राइट मेटल से नॉन मेटल में जा रहे थे इसलिए एसिडिक कैरेक्टर, लेकिन अब तो क्या हो रहा है, और हो-, ज्यादा मेटल होता जा रहा है, तो यानी और ज्यादा बेसिक होगा, तो यानी basic nature increases, basic nature increases, क्षारीय प्रकृति बढ़ेगा, क्षारीय प्रकृति बढ़ेगी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्या है, रिएक्टिविटी डिक्रीजेस। लेकिन भाई जैसे जैसे मेटल बढ़ेगा तो रिएक्टिविटी बढ़ेगी, तो भाई टॉप टू बॉटम में रिएक्टिविटी यानी उल्टा है यार सब कुछ, रिएक्टिविटी इंक्रीजेस, अभिक्रियाशीलता बढ़ेगी, अभिक्रियाशीलता बढ़ेगी, फिर पांचवा, पांचवा, हाँ भाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीजेस, जबकि इधर तो क्या होगा, इलेक्ट्रो है भाई, इलेक्ट्रो नेगेटिविटी, नेगेटिविटी क्या करेगी भाई, डिक्रीजेस, ठीक है भाई, विद्युत ऋणात्मकता घटेगी, ठीक है। और या तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर घटेगी तो बढ़ेगी क्या, पॉजिटिविटी। जैसे जैसे नीचे होगा क्या होगा, इलेक्ट्रो पॉजिटिविटी बढ़ जाएगी, पॉजिटिविटी इंक्रीजेस, विद्युत, हाँ भाई धनात्मकता बढ़ेगी, धनात्मकता बढ़ेगी। चलो ये नोट कर लो, फिर बताता हूं कि साइज क्यों बढ़ेगा क्यों घटेगा, ये जल्दी से नोट कर लो बच्चों, ठीक है, ये जल्दी से नोट कर लो, फिर चैप्टर खत्म हो जाएगा। वीडियो पॉज करके फटाफट, ठीक है, इसे नोट कर लो। चलो देखो, अब आप लोगों ने नोट कर लिया होगा ये, है ना, नोट कर लिया होगा। अब देखो जरा, मैंने बोला लेफ्ट टू राइट में साइज घटेगा, ठीक है, तो क्यों घटेगा देखो। अब एक बात याद रखना बच्चों, मैं आपको एक बात बताना भूल गया, वो बता देता हूं मैं, ये सुन लो बच्चों। जो जिस पीरियड के सामने है ना, उसके उतने ही ऑर्बिट होंगे, उसके उतने ही सेल होंगे। मतलब अगर हाइड्रोजन है तो पहले पीरियड के सामने तो उसका एक सेल होगा, लिथियम दूसरे पीरियड के सामने इसके दो सेल होंगे, सोडियम तीसरे पीरियड के सामने इसके तीन सेल होगा, पोटेशियम चौथे पीरियड के सामने चार सेल, रूबिनियम पांच, सीजियम छह, एफआर का सात। अब ये मत सोचना कि ये इसके सामने है तो भाई लिथियम, और देखो लिथियम दो के सामने, इसके बाद कौन होगा, बेरिलियम, तो इसके भी दो होंगे, बोरोन इसके भी दो ऑर्बिट होंगे, इसके बाद नाइट्रोजन इसके भी, सॉरी नाइट्रोजन नहीं कार्बन, कार्बन इसके भी दो होंगे, ठीक है, उसके बाद नाइट्रोजन के भी दो होंगे, ऑक्सीजन के भी दो होंगे, फ्लोरीन के भी दो होंगे, नियॉन के भी दो होंगे, मतलब इन सबके कितने होंगे, दो दो ऑर्बिट होंगे, समझ में आई। अब ये, ये सोडियम, ये मैग्नीशियम, ये एल्युमिनियम, ये सिलिकॉन, ये फास्फोरस, ठीक है, फिर क्या भाई, फास्फोरस के बाद क्यों है सल्फर, फिर ये, फिर क्लोरीन, ठीक है, फिर आर्गन, इन सबके कितने ऑर्बिट होंगे? तीन तीन ऑर्बिट होंगे। फिर ये सोडियम, क्या नाम है, पोटेशियम, ये कैल्शियम, ये स्कैंडियम, ठीक है, ये वेनेडियम, ये सबके, इन सबके कितने होंगे? चार चार ऑर्बिट होंगे। समझ में आ रही बात? तो मतलब जितने जो जिस ऑर्बिट के, जिस पीरियड के सामने होगा उन सबके उतने उतने ऑर्बिट होंगे। जैसे अब लिथियम को ले लो, लिथियम का भी दो ऑर्बिट होगा, बेरिलियम का भी दो ऑर्बिट होगा, बोरोन का भी दो ऑर्बिट होगा, नाइट्रोजन का भी दो ऑर्बिट होगा, ऑक्सीजन का भी दो ऑर्बिट होगा, ठीक है, सॉरी कार्बन तो लेना ही भूल गया, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन का भी दो ऑर्बिट, फ्लोरीन का भी दो ऑर्बिट, नियान का भी दो ऑर्बिट, ठीक है, सबके दो ऑर्बिट होंगे। लेकिन अब भाई ऑर्बिट तो सेम है, ऑर्बिट तो लेफ्ट टू राइट वाले में बता रहा हूं मैं, ऑर्बिट तो सेम है, लेकिन सबके अंदर इलेक्ट्रॉन, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अलग है। इसके अंदर तीन इलेक्ट्रॉन है तो कैसे बटेगा? पहले में दो अगले में एक, इसमें चार है तो पहले में दो अगले में दो, इसमें पांच है पहले में दो अगले में तीन, इसमें छह है इसमें पहले में दो अगले में चार, ठीक है, इसमें पहले में दो अगले में कितना होगा पांच, ठीक है, इसमें पहले में दो अगले में कितना होगा छह, एक दो तीन चार पांच और ये छह, फिर इसमें दो तीन चार पांच छह सात, तीन तीन छह सात, ये इसमें एक दो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक है, आठ, इस तरीके से पल्ले पड़ रही है बात। तो बच्चों इतना ध्यान रखना कि इन सब के अंदर, इन सब के अंदर इस तरीके से सीक्वेंस चलेगा, ठीक है, इन सब के अंदर इस तरीके से सीक्वेंस चलेगा, क्योंकि भाई सबके दो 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 ऑर्बिट ही होंगे, मतलब जो जिस पीरियड के सामने होगा उन सबके उतने ही ऑर्बिट होंगे, तो इन सबका दो ऑर्बिट हो गया। लेकिन एक बात याद रखना, जिसके जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन उसको उतनी ही ज्यादा खींचने की ताकत मिलेगी, जिसके जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन उसको उतनी ही ज्यादा खींचने की ताकत मिलेगी। अब देखो हुआ क्या, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो बढ़ रहे हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन्स बढ़ रहे हैं, लेकिन नंबर ऑफ ऑर्बिट नहीं बढ़ रहे, नंबर ऑफ ऑर्बिट्स नहीं बढ़ रहे, फिक्स। नंबर ऑफ ऑर्बिट क्या है? फिक्स। मतलब क्या बच्चों, इलेक्ट्रॉनों की संख्या तो बढ़ रही है, लेकिन कक्षाओं की संख्या, कक्षाओं की संख्या अपनी जगह पे क्या है? फिक्स। जब कक्षाओं की संख्या फिक्स है तो आपको मैंने क्या बताया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ने से एक पावर होती है जो बढ़ जाती है, कौन सी? Intermolecular force of attraction, intermolecular force of attraction बढ़ने लग जाएगा बच्चों, इंक्रीज होने लग जाएगा, जिसकी वजह से इसका साइज छोटा होने लग जाता है। क्योंकि देखो यहां तीन इलेक्ट्रॉन है तो फोर्स कम होगा, चार इलेक्ट्रॉन है फोर्स और बढ़ेगा, पांच इलेक्ट्रॉन है और फोर्स बढ़ेगा, छह इलेक्ट्रॉन है और फोर्स बढ़ेगा, सात और, आठ और, नौ और, दस और, मतलब जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन होता जाएगा उतना ज्यादा फोर्स बढ़ता जाएगा, और जितना ज्यादा फोर्स बढ़ता जाएगा उतना ज्यादा वो अपने साइज को क्या करेगा, छोटा। मतलब अंतः, अंतः नाभिकीय आकर्षण बल आकर्षण बल बढ़ने लग जाएगा। क्या होने लग जाएगा? बढ़ने लग जाएगा। ठीक है भाई, बढ़ने लग जाएगा। तो ये करो, ठीक है, इसको नोट करो। तो चलो बच्चों ये नोट कर लो फटाफट, समझ में आ गया ना कि intermolecular force of attraction क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। चलो ठीक, अब देखो, अब इधर आ जाओ, टॉप टू बॉटम में आ जाओ। टॉप टू बॉटम में मैंने बताया साइज इंक्रीज करेगा। साइज क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। भाई क्यों करेगा? इसका भी रीजन है, क्योंकि इसमें क्या होगा, टॉप टू बॉटम में क्या होगा कि intermolecular force of attraction, force of attraction decrease करेगा, घटेगा। अंतः नाभिकीय आकर्षण बल, आकर्षण बल घटेगा। पता है क्यों? क्योंकि देखो यहां पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ रही है भाई, यहां पे भी बढ़ रही है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यहां पर भी बढ़ रहा है, ठीक है। अब कहोगे भैया जब यहां बढ़ रहा है, यहां बढ़ रहा है, तो भाई फिर हो क्या गया भाई? तो यहां पे ऑर्बिट, कक्षाओं की संख्या थी फिक्स, लेकिन यहां पे नंबर ऑफ ऑर्बिट भी क्या हो रहे हैं, नंबर ऑफ ऑर्बिट्स भी इंक्रीज कर रहे हैं। देखो ना कैसे, जो जिस पीरियड के सामने रहेगा उसके उतने ही सेल। अब हाइड्रोजन है एक सेल, लिथियम है दो सेल, बेरेल, उसके बाद कौन है, सोडियम है तीन सेल, ठीक है, मैं उसके बाद कौन है, पोटेशियम है चार सेल, दो तीन चार, ठीक है। फिर रूबीनियम है पांच सेल, एक दो तीन चार पांच। फिर सीजियम है, तो सीजियम के कितने हैं, सीजियम एक दो तीन चार पांच छह, फिर इसका एफ आर एक दो तीन चार पांच छह और सात। देख लो साइज लगातार क्या हो रहा है भाई, बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि अब देखो ना यार, अब जितना ये दूर होता चला जाएगा, इससे जितना ये दूर होता चला जाएगा उतना क्या होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीक ही तो होगा भाई, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीक ही तो होगा, क्योंकि यहाँ पर तो ये भाई बिल्कुल पास है, तुरंत खींच लेगा, यहाँ पे और दूर हो गया, यहाँ पे और दूर हो गया, यहाँ पे और दूर हो गया, तो मतलब लगातार क्या हो रहा है, डिस्टेंस बढ़ रहा है। भाई मानता हूँ कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी बढ़ रहा है, लेकिन इलेक्ट्रॉन बढ़ने से डिस्टेंस भी तो लगातार बढ़ता जा रहा है, तो मतलब फोर्स क्या होगा, डिस्टेंस बढ़ा और इलेक्ट्रॉन भी बढ़ा, बढ़ तो यहाँ भी रहा था, बढ़ा लेकिन डिस्टेंस नहीं बढ़ा, डिस्टेंस फिक्स था इसलिए साइज छोटा, लेकिन यहाँ इलेक्ट्रॉन यानी फोर्स बढ़ने के साथ साथ ऑर्बिट भी बढ़ गया, तो धीरे धीरे जब ऑर्बिट दूर होता चला जाएगा तो भाई उसकी ताकत उतनी थोड़ी रहेगी, ताकत भी क्या होगी, कमजोर, जिसकी वजह से इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या पड़ जाएगा, वीक पड़ जाएगा, और साइज क्या हो जाएगा बच्चों, छोटा हो, वो साइज क्या हो जाएगा, बढ़ने लग जाएगा, साइज क्या हो जाएगा, बढ़ने लग जाएगा। समझ में आ गई बात? तो इन सब बातों को लेके आपका, अ, ये चैप्टर होता है खत्म। इसके, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं तो वो क्वेश्चंस मैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूँगा, ठीक है। पूरा असाइनमेंट है इसके ऊपर 19 क्वेश्चंस का, वो सारा असाइनमेंट आपके लिए डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। तो ये नोट कर लो बच्चों, और आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिल, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। चलिए tata, bye bye, good night.